हेलो बच्चों, तो आज हम जानेंगे pi के बारे में। तो क्या होता है pi? वो खाने वाला pi नहीं, चोको पाई नहीं, ये pi हम बात कर रहे हैं maths से रिलेटेड। तो pi होता है एक कांस्टेंट, एक कांस्टेंट वैल्यू होती है जिसको हम यूज करते हैं circle का सर्कमफ्रेंस और एरिया फाइंड करने के लिए। तो बेसिकली pi आया कहाँ से? तो pi को हम डेरिवेट कर सकते हैं कैसे? Circumference upon diameter is equals to pi, और pi है एक कांस्टेंट जिसकी वैल्यू होती है 22/7 और 3.14।